नमस्कार मित्रों, मैं एस आनंद यूनियन एकेडमी में आपका स्वागत करता हूं। हम लोग BIHAR CIVIL COURT PEON परीक्षा के लिए मैथमेटिक्स सेक्शन को सोल्व कर रहे हैं, जिसमें हम लोग मैथमेटिक्स सेक्शन से 35 प्रश्नों को सोल्व कर रहे हैं। पीछे हम लोग रुक्मिणी प्रकाशन की बुक से 20 प्रैक्टिस सेट को सोल्व कर चुके हैं। इस समय हम लोग जो बगल में बुक दिख रही है यूनिक प्रकाशन की, इसी बुक से हम लोग प्रैक्टिस सेट को सोल्व कर रहे हैं, जिसमें हम लोग पीछे प्रैक्टिस सेट नंबर 17 तक सोल्व कर चुके हैं। आज हम लोग प्रैक्टिस सेट नंबर 18 की शुरुआत करने जा रहे हैं। प्रैक्टिस सेट नंबर 18 जब आप यूनिक प्रकाशन की बुक से खोलिएगा तो क्वेश्चन नंबर 51 पर जो क्वेश्चन बोर्ड पर दिख रहा है यही क्वेश्चन मिलेगा। चलिए हम लोग इस प्रश्न की शुरुआत करते हैं, जिसका पहला प्रश्न यहां पर आप कह सकते हैं जो 51 नंबर पर होगा। आइए हम लोग इसका सोल्यूशन करते हैं। क्वेश्चन कहता है कि किसी कार्य को करने के लिए एक्स वाई की तुलना में दोगुना और जेड की तुलना में तीन गुना समय लेता है, समय लेता है। वे सब एक साथ मिलकर दो दिनों में इस कार्य को पूरा कर सकते हैं। वाई अकेले इस कार्य को पूरा करने के लिए कितने दिनों का समय लेगा? बहुत आसानी से यह क्वेश्चन सोल्व होगा। सबसे पहले आप इधर अलग में एक्स, वाई और जेड का चर्चा किया। देखिए एक्स वाई की तुलना में दोगुना समय लेता है, यानी यह एक समय लेता है तो यह दो समय लेता है। उसके बाद क्या बोलता है, और जेड की तुलना में तीन गुना समय लेता है। कौन, इसके बारे में बोला गया एक्स के बारे में। एक्स जेड की तुलना में तीन गुना समय लेता है। तो पहले इसको बैलेंस कीजिए। आप जब बैलेंस कीजिएगा एक्स वाई, एक्स वाई और इधर इधर ही जेड लिख देते हैं, किधर भी लिख सकते हैं तीनों को, जो बीच में उसको पहले आप बीच में लिख दीजिए। तो क्या हो जाएगा, जेड एक है तो यह तीन है, उसके बाद यह दो है तो यह कितना है हमारा एक है, यानी कितना हो जाएगा यह तीन हो जाएगा। उसके बाद में यह कितना हो जाएगा सिक्स हो जाएगा, और यह कितना हो जाएगा हमारे पास, यह हो जाएगा टू हो जाएगा। अब चीजों को समझिएगा ध्यान से, एक्स वाई और जेड, यहां पर ऊपर हमेशा हम लोग समय लिखेंगे, टाइम लिखेंगे, और नीचे हम लोग क्षमता लिखते हैं, जिसको हम लोग इसको इफिशियंसी को ई से सूचित करते हैं और टाइम को हम लोग टी से सूचित करते हैं। अब समझिएगा ध्यान से, उठाकर रख दीजिए जो जिसके सामने है, यानी कि एक्स का मान कितना हो जाएगा सिक्स हो जाएगा, उसके बाद में वाई का मान कितना है थ्री हो जाएगा, और यह कितना हो जाएगा हम लोगों का दो हो जाएगा। अब समझिएगा, टाइम का उल्टा इफिशियंसी क्षमता कहलाता है, या इसके सहारा लेकर आप सबको बैलेंस भी कर सकते हैं। तो देखिए सबका एलसीएम लेंगे तो कितना बनेगा, सिक्स बनेगा, सिक्स बनेगा।
तो आप सिक्स में से सिक्स से भाग दीजिएगा तो इसका इफिशियंसी एक आ जाएगा, इसका कितना हो जाएगा दो हो जाएगा, और इसका कितना हो जाएगा तीन हो जाएगा। अब चीजों को समझिएगा, ये रियल टाइम नहीं है, ये अनुपात में दिया गया है, इसका सहारा लेकर हमने क्षमता को ज्ञात कर लिया। अब हम लोग समझेंगे, आप इसको चाहे तो आप हटा भी सकते हैं, इसको रफ अलग भी लिख सकते हैं, हमको इफिशियंसी से मतलब था, ये चीजें हमारे सामने आ गई। एक्स वाई जेड के बारे में बताया गया है, वे सब एक साथ मिलकर दो दिनों में काम को पूरा करते हैं, तो यहां पर हम लोग दो लिख देंगे। उसके बाद क्या करेंगे, इसके क्षमता को जोड़िए, तीन दो पांच और कितना हो जाएगा छह हो जाएगा। और उसके बाद अब एक जगह, एक जगह टाइम और इफिशियंसी का गुणनफल जितना आ रहा है उतना हमें हर जगह चाहिए, तो कितना हो जाएगा छह दूना बारह। तो अब देखिए क्या बोलता है, वाई अकेले इस कार्य को करने के लिए कितने दिनों का समय लेगा। तो देखिए यहां छह में कितना से दो से गुना किए तो यहां भी दो से कितना में गुना करना पड़ेगा छह में, तो कितना हो जाएगा बारह, अर्थात छह दूना बारह। अगर यह नहीं से नहीं समझ में आ रहा है इसे, तो दो में हम कितना से गुना कर दें कि इन दोनों के गुणनफल के बराबर मान हमको प्राप्त हो जाए। तो देखिए फिर दो से दो कट जाएगा, तो वाई का मान कितना आ जाएगा छह, अर्थात जिस ऑप्शन में छह दिन दिया गया है वही हमारा आंसर हो जाएगा, अर्थात ऑप्शन नंबर ए हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 52। क्वेश्चन नंबर 52 में कहता है, बहुत ही आसान क्वेश्चन है, यदि P Q का 220% है तो Q P plus Q का कितना प्रतिशत होगा। ध्यान से देखिएगा, इसको भी बनाने के लिए हमको कई तरीके दिख रहे हैं। P Q का 220 बट्टा सौ बन जाएगा, इतना प्रतिशत है, इससे यह कैंसिल हो जाएगा, यह कटेगा तो 11 होगा और यह कटेगा तो हम लोग का कितना हो जाएगा 5 हो जाएगा। यानी कि P का मान क्या हो जाएगा, P का मान 11 होगा और Q का मान क्या हो जाएगा, Q का मान हो जाएगा हम लोग का 5 हो जाएगा। अब ध्यान से देखिएगा क्या बोलता है, Q यानी कि ऊपर जाएगा 5 और इन दोनों को जोड़िए कितना हो जाएगा 16 और गुना कितना हो जाएगा 100%। अब कर दीजिए इसका कैलकुलेशन, कितना कटेगा, यह कटेगा तो हो जाएगा हम लोगों का कितना 25 और यह 4 से कटेगा तो हो जाएगा, अ, चार चौका सोलह, यानी एक सौ पच्चीस बटा हो जाएगा 4 प्रतिशत, यानी कि हो जाएगा तीन चौका बारह, उसके बाद चार एकम चार, उसके बाद दशमलव हो जाएगा, उसके बाद हो जाएगा चार दूना आठ, उसके बाद कितना हो जाएगा दो बीस, चार पचे बीस, अर्थात जिस ऑप्शन में इकतीस दशमलव दो पांच प्रतिशत दिया गया है वही हमारा आंसर हो जाएगा, अर्थात ऑप्शन नंबर सी हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 53। क्वेश्चन नंबर 53 एलसीएम एचसीएफ का क्वेश्चन है और बहुत ही आसान बेहतरीन क्वेश्चन है। पांच अंकों की उस छोटी से छोटी संख्या को ज्ञात कीजिए जो 18, 21 और 24 से पूर्णतः विभाज्य है। देखिएगा ध्यान से, सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, अठारह, इक्कीस और चौबीस का एलसीएम ज्ञात करेंगे। क्या ज्ञात करेंगे? एलसीएम। एलसीएम ज्ञात करेंगे। तो निकालिए इसका एलसीएम कितना हो जाएगा। सबसे पहले बड़ी संख्या को तोड़ दीजिए, उसके बाद कितना हो जाएगा? आठ और आठ तीन का हो गया चौबीस। अब ध्यान से देखिए कितना से गुना कर देंगे, इक्कीस बन जाएगा, इसमें सात से गुना कर देंगे। अठारह बनाने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, देखिए एक और तीन से गुना कर देंगे तो क्या बन गया, नौ और नौ दूना अठारह, बस हो गया। इसका मल्टीप्लाई कर देंगे, आंसर इसका एलसीएम का आ जाएगा। अब ध्यान से देखिएगा ये कितना हो जाएगा, आठ और आठ तीन का चौबीस, इधर मल्टीप्लाई कर ले रहे हैं, और सात तीन का इक्कीस को मल्टीप्लाई कीजिए, चार का चार हो जाएगा, चार दूना आठ और आठ दो कितना हो जाएगा, दस का जीरो हो जाएगा, दो दूना चार और एक कितना हो जाएगा पांच, यानी मल्टीप्लाई करने पर आ गया इसका एलसीएम कितना, अब पांच सौ चार। अब ध्यान से देखिएगा, पांच अंकों की उस छोटी से छोटी संख्या को ज्ञात करना, यानी सबसे पहले पांच अंकीय संख्या छोटी से छोटी क्या होता है, एक पर चार शून्य हो जाएगा। अब इसको इस 504 से हम लोग को भाग देना पड़ेगा, तो 504 से हम लोग इसमें भाग देंगे तो कितना जाएगा, एक बार में जाएगा तो कितना जाएगा, 504 हो जाएगा। कितना हो जाएगा, यहां घटेगा तो 10 बन जाएगा, 10 में से 4 जाएगा तो 6 हो जाएगा। उसके बाद यहां पर 9 बन गया तो 9 का 9 हो जाएगा। उसके बाद यहां फिर 9 हो गया है तो यहां पर 4 हो जाएगा और यहां पर एक 0 आ जाएगा। अब ध्यान से देखिएगा, अगर इसको नौ पच्चे पैंतालीस और पांच दहा पचास, दस बार में अगर लेकर जाते हैं, दस बार में, दस बार में तो होता नहीं है, यानी कि हाँ ठीक तो है, यानी कि यह अगर एक बार में जाएगा तो नहीं होगा, नौ बार में जाएगा। चलिए नौ बार में ही लेके, तो दस बार में भी लेके जाएंगे तो माइनस में लेके आते हैं ना, उसी मान को यहाँ पर डायरेक्ट हम जोड़ देते हैं, न कि दोबारा घटाने की झंझट को रखते हैं। फिर भी कोई बात नहीं, नौ चौका छत्तीस और नौ पच्चे पैंतालीस, देखिए कितना जाएगा यहाँ पर दस बनेगा, फिर चार हो जाएगा, उसके बाद यहाँ कितना बच गया पांच, यहाँ दो हो जाएगा, उसके बाद यहाँ हो जाएगा हम लोग का कितना चार हो जाएगा। अब ध्यान से देखिएगा यहाँ इसमें हम कितना जोड़ दें ताकि यह पूरा पूरा कट जाए इसके सा-, इसका सहारा लेकर, यानी कि 504 माइनस करना पड़ेगा हमको 424, जीरो हो जाएगा, यह 10 बन जाएगा तो 8 हो जाएगा, यह कैंसिल, यानी कि इसमें जो जोड़ी जाने वाली संख्या इसमें और 80 जोड़ दिया जाए तो यह संख्या पूरा पूरा कट जाएगा। इसका मतलब हो जाएगा जो हमारा छोटा से छोटा या छोटी से छोटी संख्या जो है दस, दस हजार अब प्लस अस्सी, यानी हमारा आंसर हो जाएगा दस हजार अस्सी जो संख्या है वही हमारा आंसर हो जाएगा, अर्थात ऑप्शन नंबर बी हमारा आंसर हो जाएगा।
चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 54। क्वेश्चन नंबर 54 में एवरेज का प्रश्न है। क्वेश्चन कहता है कि 50 किलोग्राम भार वाले एक व्यक्ति के स्थान पर एक दूसरा व्यक्ति आ जाने पर 8 लोगों के औसत भार में 2.5 केजी की वृद्धि हो जाती है, नए व्यक्ति का भार ज्ञात करें। बहुत आसान क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा। मान लिए कि 8 लोगों का औसत भार पहले से एक्स केजी था, अब उसमें से क्या हुआ, 50 किलोग्राम का व्यक्ति निकल गया, इसके जगह पर मान लिए कि वाई केजी का व्यक्ति आ गया। अब हुआ क्या कि 8 लोगों में जो भी पहले से औसत था उसमें 2.5 केजी की वृद्धि हो गई। तो ध्यान से दीजिए, जब इसका कैलकुलेशन करेंगे, एक बार हम लिख देते हैं आठ एक्स माइनस पचास प्लस वाई बराबर कितना हो जाएगा, आठ एक्स और प्लस इसका मल्टीप्लाई कीजिए, आठ दूना सोलह, सोलह चार कितना हो जाएगा, बीस हो जाएगा। डायरेक्ट इसलिए यहां पर हम कैंसिल मार देते, देखिए दूसरे कैंसिल हो गया, इधर माइनस में तो इधर जाके प्लस हो जाएगा, यानी y का मान कितना हो जाएगा, पचास बीस सत्तर के जी, अर्थात जिस ऑप्शन में सत्तर के जी दिया गया है वही हमारा आंसर हो जाएगा, अर्थात ऑप्शन नंबर सी हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 55। क्वेश्चन नंबर 55 में कहता है कि 45 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चल रही एक ट्रेन एक घर को 12 सेकंड में पार करती है, ट्रेन की लंबाई ज्ञात करें। बहुत आसान क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा। हम जानते हैं, हम जानते हैं कि दूरी बराबर, दूरी बराबर चाल गुना समय होता है। तो घर को पार करती है, इसका मतलब घर के लंबाई को नगण्य लिया गया है, तो क्या हो जाएगा, एक्स मान लीजिए इसके दूरी को, चाल दिया हुआ है कितना 45 और किलोमीटर प्रति घंटा में दिया गया है, तो इसको क्या करेंगे पांच बटा अठारह से गुना कर देंगे तो मीटर प्रति सेकंड में बदल गया। और कितना समय लगता है, 12 सेकंड का समय लगता है। देखिए 2 से कटेगा तो यह 6 बन जाएगा और यहाँ के 9 से यह कटेगा तो क्या बन जाएगा, 5 बन जाएगा। यानी x बराबर छह पच्चे तीस यानी तीन पच्चे पंद्रह कितना हो जाएगा, डेढ़ सौ मीटर, अर्थात जिस ऑप्शन में डेढ़ सौ मीटर दिया गया है वही हमारा आंसर हो जाएगा, अर्थात ऑप्शन नंबर बी हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 56। क्वेश्चन नंबर 56 में कहता है कि 5 विषयों में अमित के प्राप्तांकों का औसत 72 है, यदि इन विषयों में से 3 विषयों के प्राप्त-, प्राप्तांकों का औसत 70 है तो शेष विषयों के प्राप्तांकों का औसत क्या होगा। बहुत आसान क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा। शेष यानी 2 विषय बच रहा है, तो पहले 5 गुना कितना कर देंगे 72 माइनस फिर कितना हो जाएगा 3 गुना 70। देखिए पांचों का योग में से 3 के योग को घटा लेंगे तो 2 का योग हमारा निकल जाएगा, कितना हो जाएगा पांच दूना दस के जीरो पैंतीस और कितना हो जाएगा छत्तीस हो जाएगा, सात तीन का कितना हो जाएगा इक्कीस हो जाएगा। कितना आसान है।
यह जीरो हो जाएगा, यहाँ पे फाइव हो जाएगा, यहाँ पर वन हो जाएगा। अब इस मान को क्या करना है, दो से भाग दे देंगे, क्या आ जाएगा पचहत्तर, अर्थात जिस ऑप्शन में पचहत्तर दिया हुआ है वही हमारा आंसर हो जाएगा, अर्थात ऑप्शन नंबर बी हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 57। क्वेश्चन नंबर 57 सीआई का क्वेश्चन है, बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा कितने आसानी से इस क्वेश्चन को हम लोग सोल्व करेंगे। कोई धनराशि 20% वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज दर पर दो वर्ष के लिए जमा की जाती है, यदि इस पर ब्याज अर्धवार्षिक रूप से दे होता तो वह वार्षिक रूप से दे ब्याज की तुलना में नौ सौ चौसठ रुपया अधिक होता, वह धनराशि ज्ञात कीजिए, यानी कि मूलधन ज्ञात कीजिए। दो कंडीशन बन रहा है, ध्यान से देखिएगा। पहला कंडीशन बन रहा है कि रेट है कितना बीस प्रतिशत का, और टाइम जो हमारा बन रहा है, टाइम तो वही रहेगा लेकिन टाइम जो बन रहा है दो साल के लिए, तो आप जो फार्मूला इसका जो फाइनल ब्याज होगा कितना हो पा, हो, हो पाएगा, आप देखिए ध्यान से इसको। तो पहले साल तो बीस प्रतिशत, चाहे डायरेक्ट इस फार्मूला को लगाइए ना, कितना हो जाएगा बीस प्लस बीस प्लस बीस गुना बीस बटा सौ हो जाएगा, यानी कि इसका आप कैलकुलेशन कीजिएगा तो यह आएगा चौवालीस प्रतिशत। अब दूसरा, यह पहला कंडीशन, दूसरा कंडीशन ध्यान से देखिएगा, रेट तो यही रहेगा लेकिन यह अर्धवार्षिक होने के कारण बीस प्रतिशत से कितना बन जाएगा दस प्रतिशत, दस प्रतिशत हो जाएगा। और टाइम जो है वह दो साल ही है लेकिन अर्धवार्षिक होने से वह चार वर्ष के भांति काम करेगा, यानी कि फोर ईयर के भांति काम करेगा यहां पर। अब इसका मतलब हुआ कि दस एक बार दस प्रतिशत, फिर उसके बाद दस प्रतिशत, फिर उसके बाद दस प्रतिशत और फिर उसके बाद में दस प्रतिशत। यही इसी फार्मूला पर इसको लगाएंगे ना तो यहां आपको प्राप्त होगा कितना इक्कीस प्रतिशत और फिर यहां प्राप्त होगा इक्कीस प्रतिशत। इस सबको एकल बनाइएगा, एकल जब आप बनाइएगा तो आपको प्राप्त हो जाएगा, लिख ही देते हैं इक्कीस प्लस इक्कीस प्लस इक्कीस गुना इक्कीस बटा सौ बनेगा। आप ध्यान से देखिए यहां पर कितना हो जाएगा बयालीस प्लस, देखिए ये जब इक्कीस का स्क्वायर का मतलब कितना होता है चार सौ इकतालीस और भाग देंगे यानी चार दशमलव चार एक हमको प्राप्त होगा, यानी छियालीस दशमलव छियालीस दशमलव चार एक प्रतिशत हो जाएगा। अब ध्यान से देखिएगा इस परसेंटेज में और इस परसेंटेज में कितना का अंतर है, तो यहां पर अंतर है दो दशमलव दो दशमलव चार एक प्रतिशत का अंतर है, और यही अंतर का मान अंतर में राशि में अंतर कितना के बराबर है नौ सौ चौसठ रुपया के बराबर है। तो एक प्रतिशत का मान क्या होगा, ध्यान से देखिएगा, चार दूना आठ, चार चौका सोलह और चार एकम चार, यानी यह कट रहा है चार बार में चार, और यहां पर दशमलव है तो इसके बदले में पहले दो जीरो यहां रखेंगे हम लोग। उसके बाद मूलधन हमेशा हंड्रेड परसेंट होता है तो हंड्रेड परसेंट ज्ञात कर लेंगे, यानी हमें कितना प्राप्त हो जाएगा चालीस हजार रुपया प्राप्त हो जाएगा। अर्थात वह धनराशि चालीस हजार रुपया है, अर्थात ऑप्शन नंबर ए हमारा आंसर हो जाएगा।
चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 58। क्वेश्चन नंबर 58 में टाइम एंड वर्क का क्वेश्चन फिर से दिया गया है, ध्यान से देखिएगा। ए, बी और सी किसी कार्य को क्रमशः 5, 6 और 8 दिनों में पूरा कर सकते हैं। यदि वे साथ काम करें और कार्य के लिए उन्हें 2950 रुपया प्राप्त हो तो बी को इसमें से कितनी धनराशि मिलेगी? बहुत आसान क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा। ए, बी और सी, ऊपर हमेशा टाइम, नीचे एफिशिएंसी को लिखेंगे। यह हो जाएगा 5, यहां होगा 6, यहां होगा 8। अब इसकी एफिशिएंसी ज्ञात करने के लिए इसका एलसीएम लीजिए। इसका एलसीएम कितना हो जाएगा? दो गुना दो गुना दो गुना तीन गुना पांच हो जाएगा। अब इससे जब भाग देंगे यहां पर तो क्या बचेगा? आठ तीन का चौबीस, इसका एफिशिएंसी हो जाएगा। उसके बाद जब छह से भाग देंगे तो क्या बचेगा? चार पच्चे बीस हो जाएगा। उसके बाद जब इससे भाग देंगे यानी आठ से तो कितना बचेगा? पंद्रह। इफिशियंसी हमें प्राप्त हो गया। जिस अनुपात में क्षमता होता है उसी अनुपात में उसको क्या मिलता है? उसकी मजदूरी मिलती है। यानी जित, जो जिस अनुपात में आप काम कीजिएगा उसी अनुपात में आपको रुपया भी प्राप्त होता है। तो सभी के मजदूरी का योग दिया हुआ है, अर्थात सबको जोड़िए कितना हो जाएगा? 59 बराबर कितना? 2950 रुपया। तो देखिए छह पच्चे कितना हो जाएगा? 30, और यह उनसठ पच्चे दो सौ पंचानवे, यानी यह 50 बार में कट रहा है। तो हमसे किसके बारे में पूछा गया है, ये ध्यान दीजिएगा, बी के बारे में पूछा गया, यानी कि अनुपात 20। तो अनुपात 20 बराबर कितना हो जाएगा? पांच दूना दस, यानी एक हजार रुपया हो जाएगा बी का धनराशि। अर्थात जिस ऑप्शन में 1000 दिया गया है वही हमारा आंसर हो जाएगा, अर्थात ऑप्शन नंबर सी हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 59। क्वेश्चन नंबर 59 में सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन है, बहुत ही आसान क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले हम लोग क्या लिखेंगे, लिखेंगे तीन बटा सात, फिर भाग की क्रिया करेंगे तो क्या हो जाएगा हम लोग के पास सात बटा तीन, और फिर से गुना हो जाएगा तीन बटा सात। फिर से आइए कितना हो जाएगा, तीन बटा सात का सात रहेगा ही रहेगा, भाग की है तो भाग रहने देंगे यहां पर। और उसके बाद देखिए चाहिए एक ही बार में इसकी क्रिया कर देंगे कैसे, सबसे पहले इन दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे और उसके बाद यह पलट जाएगा, यानी कि यह कितना हो जाएगा हम लोग के पास सात गुना सात और बटा तीन, और फिर हो जाएगा बटा में तीन, यानी कि यह मल्टीप्लाई यहां पर आ जाएगा। उसके बाद माइनस है नौ बटा उनचास। अब देखिएगा ध्यान से, इससे यह कैंसिल हुआ, उसके बाद यह इससे कैंसिल हो गया, तो ऊपर बचा कितना, नौ बटा, सॉरी ये नौ बोल रहे हैं, तीन बटा सात और बटा, देखिएगा यहां पर फिर यह इससे कैंसिल हो रहा है, उसके बाद इससे यह कैंसिल हो रहा है, तो बचा कितना हम लोगों के पास सात बटा तीन।
माइनस कितना, नौ बट्टा उनचास। अब इसको सोल्व कीजिए, जब इसको सोल्व करेंगे तो यह फिर पलट जाएगा, देखिए ध्यान से, तो बन जाएगा तीन गुना तीन बटा सात गुना सात माइनस नौ बटा उनचास। आप बताइए नौ में से नौ बटा उनचास माइनस नौ बटा उनचास फाइनल रिजल्ट क्या होगा, जीरो। अर्थात जिस ऑप्शन में जीरो दिया गया है वही हमारा आंसर हो जाएगा, अर्थात ऑप्शन नंबर डी हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं, question number sixty. Question number sixty में कहता है कि एक मिश्रण में अल्कोहल और जल का अनुपात तीन अनुपात चार है, इसमें आठ लीटर पानी मिलाने पर अल्कोहल और जल का अनुपात पांच अनुपात आठ हो जाता है। मिश्रण की मूल मात्रा लीटर में कितनी है? बहुत आसान क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा। ऐसे अल्कोहल और वाटर के लिए हम लोग डब्ल्यू लिख देते हैं। उसके बाद देखिए यह किस अनुपात में है, तीन अनुपात चार में पहले से है। उसके बाद जब इसमें आठ लीटर जल मिलाया जाता है तो यह पांच अनुपात आठ हो जाता है। तो ध्यान से देखिएगा, अल्कोहल में वृद्धि नहीं होना चाहिए, तो इसको बैलेंस करने के लिए इन दोनों को बैलेंस करेंगे, यानी कि इसका दोनों का मात्रा समान ही रहना चाहिए दोनों कंडीशन में। तो इसको क्या करेंगे कि पांच से गुना कर देंगे और इस मान को क्या करेंगे, तीन से हम लोग गुना कर देंगे, तो नया वैल्यू हमें प्राप्त हो जाएगा। तो नया वैल्यू हमें क्या प्राप्त होगा, यहां पर अब लेके आ जाते हैं ए डब्ल्यू, तो कितना हो जाएगा पांच तिया पंद्रह, उसके बाद कितना हो जाएगा, यह हो जाएगा बीस प्लस कितना बढ़ा आठ, उसके बाद यह कितना हो जाएगा पांच तिया पंद्रह, यह कितना हो जाएगा चौबीस। अब ध्यान से देखिएगा, दोनों में अल्कोहल की मात्रा इक्वल हो गया, जल डाला गया है तो जल में कितना का वृद्धि हुआ है, अनुपात चार का, और यही अनुपात चार लीटर में आठ लीटर के बराबर है। इसका मतलब अनुपात एक बराबर क्या हो जाएगा, दो लीटर। तो हमसे पूछा गया है कि मिश्रण की मूल मात्रा, तो मूल मात्रा ऊपर वाला मान हुआ, ये माइनस वगैरह नहीं है, ये बराबर के हम बात बोले थे। तो कितना हो जाएगा, दोनों को पैंतीस हो रहा है, यानी कि अनुपात पैंतीस बराबर कितना हो जाएगा, अनुपात पैंतीस बराबर सत्तर लीटर हो जाएगा। और जिस ऑप्शन में सत्तर लीटर दिया गया है वही हमारा आंसर हो जाएगा, अर्थात ऑप्शन नंबर बी हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं, question number sixty one. Question number sixty one में कहता है यदि ए का दस प्रतिशत दस ए का दस प्रतिशत बराबर बी है तो बीस का बी प्रतिशत कितना होगा। ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को हम लोग कैसे सजाएंगे। बी का बी प्रतिशत, तो बी का मान कितना दिया हुआ है, ए का दस प्रतिशत, और उसके बाद फिर से लगा देंगे प्रतिशत का मतलब क्या हो जाएगा सौ। इससे इसको कैंसिल कीजिए, कट जाएगा कितना बार में, दस बार में कटेगा, और इसी दस से फिर यह, यह एक दस कट जाएगा। यानी देखिए इसमें रिजल्ट क्या बच रहा है आपके पास, रिजल्ट बच रहा है ए का ए लिख दीजिए, का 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 लिख दीजिए, दो को इधर साइड में ला दीजिए, परसेंटेज बचा हुआ है परसेंटेज लिख दीजिए। अर्थात जिस ऑप्शन में लिखा हुआ है ए का दो प्रतिशत वही हमारा आंसर हो जाएगा। कितना आसान क्वेश्चन है, कहा नहीं जा सकता, अर्थात ऑप्शन नंबर सी हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 62। क्वेश्चन नंबर 62 में कहता है कि एक आयरन का क्रय मूल्य 210 रुपया है, इसका वह अधिकतम खुदरा मूल्य एमआरपी तय कीजिए जिस पर 5% की छूट देने के बाद भी आपको 90% का लाभ प्राप्त हो। यानी हम लोगों को अंकित मूल्य ज्ञात करना है। हम लोग जानते हैं कि अंकित मूल्य मार्केट प्राइस गुना 100 माइनस छूट, तो घटेगा तो क्या बचेगा हम लोग के पास पंचानवे इक्वल टू कितना हो जाएगा 210 रुपया गुना कितना प्रतिशत का लाभ होना चाहिए, हम लोगों को लाभ होना चाहिए 90% का, तो 100 में क्या करेंगे जोड़ देंगे। अब ध्यान से देखिएगा, यहां से कटेगा उन्नीस पच्चे पंचानवे और इसको भी 5 से आप कैंसिल कर दीजिए। 5 से जब यह कटेगा तो पांच चौका बीस और हो जाएगा पांच दूना दस और यह जीरो इस पे आ जाएगा। यानी एमपी हम लोग का कितना आ गया 420 रुपया, और जिस ऑप्शन में 420 रुपया दिया गया है वही हमारा आंसर हो जाएगा, अर्थात ऑप्शन नंबर बी हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 63। क्वेश्चन नंबर 63 में क्वेश्चन कहता है कि 60 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चल रही 243 मीटर लंबी एक रेलगाड़ी एक सुरंग को पार करने में 42 सेकंड का समय लेती है। सुरंग की लंबाई मीटर में ज्ञात कीजिए। ध्यान से देखिएगा, बहुत आसान क्वेश्चन है। देखिए, ट्रेन किसी भी सुरंग को, दीवार को या दूसरे ट्रेन को पार करती है तो दोनों के लंबाई को ऐड कर दिया जाता है, यानी कि जोड़ दिया जाता है। तो मान लीजिए सुरंग की लंबाई एक्स है प्लस ट्रेन की कितनी है 243, दूरी हो गया। और दूरी बराबर क्या होता है चाल गुने समय, तो चाल हमको दिया हुआ है, यह किलोमीटर प्रति घंटा में दिया हुआ है, तो इसको पांच बटा अठारह से गुना कर देंगे तो यह मीटर प्रति सेकंड में बदल जाएगा। उसके बाद इसको कितना समय लगता है, बयालीस सेकंड का समय लगता है। अब ध्यान से देखिएगा, चौदह तिया बयालीस, चौदह तिया बयालीस, तीन इसमें से लेंगे और छह यहां से लेंगे, यहां से अठारह कैंसिल हो गया। अब ध्यान से देखिएगा, चौदह पच्चीस सत्तर और एक जीरो, यानी किया जाएगा हम लोग के पास कितना हो जाएगा सात सौ, और सात सौ में से दो सौ तैंतालीस इधर आके घट जाएगा तो हम लोग के पास x यानी कि सुरंग की लंबाई बच गई। अब घटा दीजिए, 10 में से 3 जाएगा तो 7 हो जाएगा, यह 9 बना हुआ है जाएगा तो 5 हो जाएगा, यह 6 बना हुआ है 4 हो जाएगा, यानी कि चार सौ सत्तावन मीटर जिस ऑप्शन में दिया गया है वही हमारा आंसर हो जाएगा, अर्थात ऑप्शन नंबर डी हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं, question number 64। Question number 64 में कहता है कि किसी लेन देन में लाभ प्रतिशत क्रय मूल्य का 48% है, बाद में यदि क्रय मूल्य में 20% की वृद्धि हो जाती है लेकिन विक्रय मूल्य पूर्ववत ही रहता है तो लाभ प्रतिशत में कितनी कमी हो जाएगी। ध्यान से देखिएगा, दो कंडीशन बनता है। पहला कंडीशन है कि मान लिए कि सीपी जो हमारा है 100 रुपया है तो हमको प्रॉफिट 48%, इसका अर्थ क्या हो जाएगा, प्रॉफिट हो रहा है हमको 48 रुपया का, तो हमारा एसपी कितना का हो जाएगा, 148 रुपया का। दूसरा कंडीशन जो हमारा तैयार होता है, सीपी में 20% के वृद्धि हो गया तो 120 का हो जाएगा और एसपी जो है हमारा कितना रह जाएगा, 148 ही रह जाएगा। तो हमको अब कितना लाभ हो रहा है, तो हमारा प्रॉफिट हो रहा है कितना रुपया का हो रहा है, 28 रुपया का। लेकिन 28 रुपया कहने से नहीं होगा, अब यहां पर इसको परसेंटेज में चेंज करना पड़ेगा, क्योंकि यहां पर तो आसान है चेंज करना, 48 का 48 हमको दिया हुआ है। उसके बाद यहां पर ध्यान दीजिएगा, लिखेंगे 28 बटा कितना 120 और गुना कितना करना पड़ेगा हम लोगों को 100%। अब कर दीजिए इसका कैलकुलेशन। जब हम लोग इसका कैलकुलेशन करेंगे तो यह आ जाएगा 5, यहाँ आ जाएगा 6, उसके बाद यहाँ हो जाएगा 14 और यहाँ हो जाएगा 3, यानी आ जाएगा हम लोग के पास चौदह पच्चीस सत्तर, सत्तर बटा तीन प्रतिशत का लाभ अब हो रहा है। तो इस लाभ में और यहां पर जब हम लोग निकालेंगे या दिया हुआ है तो 48% ही आएगा, तो इन दोनों में कितना का अंतर है वही इसका कमी हो जाएगा, यानी 48 माइनस सत्तर बटा तीन हो जाएगा। कर दीजिए इसका कैलकुलेशन तो कितना हो जाएगा, आठ तीन का चौबीस का चार हो जाएगा और बारह और दो कितना हो जाएगा, चौदह माइनस सत्तर बटा तीन हो जाएगा। इसका मतलब हो जाएगा यहां पर कितना हम लोग के पास चौहत्तर बटा तीन हो जाएगा। इसका मतलब अगर यहां पर ध्यान दीजिएगा 75 होता तो 25 या 75 पूरा पूरा कट जाता, यानी उस तरीके का कोई ऑप्शन हो तो हमारा आंसर हो जाएगा। लेकिन यहां पर क्या कटेगा, नहीं कटेगा। चौबीस तिया बहत्तर, यानी 24 का 24 लिख सकते हैं, 72 का मतलब हो जाएगा यहां पर 6, उसके बाद लगातार छह छह आते जाएगा, उसी को बढ़ा के एक बढ़ा देंगे तो सात हो जाएगा। अर्थात जिस ऑप्शन में चौबीस दशमलव छह सात प्रतिशत दिया गया है वही हमारा आंसर हो जाएगा, अर्थात ऑप्शन नंबर सी हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं, question number 65। Question number 65 में कहता है कि पांच हजार रुपया की धनराशि पर आठ प्रतिशत की वार्षिक ब्याज दर से वार्षिक रूप से चक्रवृद्धि होने पर दो वर्षों में प्राप्त चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर कितना होगा। बहुत आसान क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा। पहले यह पता कीजिए कि सी आई प्रतिशत में कितना होगा और एस आई प्रतिशत में कितना होगा। तो एक साल में आठ प्रतिशत तो दो साल में कितना हो जाएगा, सोलह प्रतिशत। उसके बाद इसके बारे में चर्चा कीजिए, आठ अठाई चौसठ यानी कि सोलह दशमलव छह चार प्रतिशत, दोनों में कितना का अंतर है, जीरो दशमलव छह चार प्रतिशत का अंतर है, जो रुपया में कितना के, सॉरी रुपया हम लोग को चाहिए, ठीक है। तो इसमें जितना अं-, जो अंतर आया वही हमसे पूछा गया है, तो मूलधन के एक प्रतिशत से गुना कर देंगे, कितना हो जाएगा पचास, इसको हटाएंगे तो बट्टा में बनेगा सौ, इससे कैंसिल करेंगे दो, इससे कटेगा तो कितना हो जाएगा थर्टी टू रुपया। अर्थात जिस ऑप्शन में बत्तीस रुपया दिया गया है वही हमारा आंसर हो जाएगा, अर्थात ऑप्शन नंबर सी हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं, question number sixty six. Question number sixty six में कहता है कि एक वस्तु को उसके क्रय मूल्य के एक बटा आठ गुने मूल्य पर बेचा गया, लाभ प्रतिशत ज्ञात करें। बहुत आसान क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा, आपकी इच्छा जो इच्छा हो मान सकते हैं। सीपी मान लिए कि चौबीस रुपया है, तो एसपी इसका कितना है, चौबीस का ग्यारह बटा आठ है, इससे कितना बार में कटेगा तीन, यानी कि तैंतीस रुपया। तो आप किसी सामान को चौबीस रुपये में खरीदे हैं, तैंतीस में बेच दिए, कितना का लाभ हुआ, नौ रुपया का लाभ हुआ। कितना पर, चौबीस पर, गुना कितना हो जाएगा हंड्रेड प्रतिशत। कर दीजिए इसका कैलकुलेशन, कटेगा तो कितना हो जाएगा, यह हो जाएगा थ्री, और यह कटेगा तो हो जाएगा आठ, यानी कि यह चार से कटेगा तो यह हो जाएगा दो, और यह चार से कटेगा तो हो जाएगा पच्चीस, यानी पच्चीस तिया पचहत्तर, पचहत्तर बटा दो प्रतिशत, जिसका अर्थ हो जाएगा कितना तीन, और उसके बाद हो जाएगा सात, उसके बाद हो जाएगा पांच, यानी सैंतीस दशमलव पांच प्रतिशत जिस ऑप्शन में दिया गया है वही हमारा आंसर हो जाएगा, अर्थात ऑप्शन नंबर ए हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं, question number sixty seven. Question number sixty seven में कहता है कि चार संख्याएं दो अनुपात तीन अनुपात पांच अनुपात सात के अनुपात में है और उनका महत्तम समापवर्तक यानी कि एच सी एफ छह है। सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्या के वर्गों का योग क्या होगा। एच सी एफ का मतलब होता है कॉमन, यानी कि उस सबों में से कॉमन निकला है, सब में से कट गया है, तो उसी मान से फिर से गुना कर देंगे। तो जो अनुपात में सबसे बड़ा है वह सबसे बड़ा हुआ, जो अनुपात में सबसे छोटा है वह हमारा सबसे छोटा हुआ, यानी अनुपात दो का मान कितना हो जाएगा बारह, तो बारह का स्क्वायर कर देंगे। उसके बाद कितना हो जाएगा और सात छक बयालीस, तो और बयालीस का स्क्वायर कर देंगे और स्क्वायर करके जोड़ देना है, तो बारह का स्क्वायर कितना हो जाएगा एक सौ चौवालीस, और इसका स्क्वायर कितना हो जाएगा देखिए दो दूना चार, चार दूना आठ, आठ दूना सोलह का छह हो जाएगा, तो हासिल एक हो जाएगा, सोलह और एक कितना हो जाएगा सत्रह हो जाएगा, दोनों का जोड़, दोनों को जोड़ दीजिए कितना हो जाएगा आठ का आठ हो जाएगा, छह चार दस का जीरो हो जाएगा, सात एक आठ और एक नौ हो जाएगा, एक हो जाएगा। अर्थात जिस ऑप्शन में एक हजार नौ सौ आठ दिया हुआ है वही हमारा आंसर हो जाएगा, अर्थात ऑप्शन नंबर बी हमारा आंसर हो जाएगा।
चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं, question number 68। Question number 68 में कहता है यदि a plus B minus C अनुपात b plus C minus A अनुपात a plus C minus B बराबर चार अनुपात पांच अनुपात नौ है तो a minus B अनुपात c minus B अनुपात c minus ए का मान क्या होगा। बहुत आसान क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा। इसका सहारा लेंगे तो इसको कहेंगे इक्वेशन एक, इसका सहारा लेंगे तो कहेंगे इक्वेशन टू, और इसका सहारा लेंगे तो इसको कहेंगे इक्वेशन नंबर तीन, और तीनों को एक साथ जोड़ेंगे। तो आप देखिए जब इसको जाएंगे जोड़ने तो एक माइनस होगा तो सिर्फ ए बचेगा, यानी कि a plus B plus C बनेगा, और यह कितना बन जाएगा अठारह। अब ध्यान से देखिएगा कि सबका मान कैसे ज्ञात करेंगे। तो सबका मान ज्ञात करने के लिए इसी इक्वेशन में से हम लोग घटाएंगे। A plus B minus C बराबर कितना है, चार है। तो अब माइनस करेंगे तो माइनस माइनस प्लस माइनस ऐसे बन जाएगा। इससे यह कैंसिल, इससे यह कैंसिल, और यह दो बन जाएगा टू सी। उसके बाद यह घट जाएगा तो क्या बच जाएगा हम लोग के पास चौदह, यानी सी का मान कितना आ जाएगा, सात आ जाएगा। उसी तरीके से अब देखिए क्या करेंगे। इसका मतलब हुआ कि अब अगला जो बनेगा हम लोग के पास वह बनेगा टू ए। क्या बनेगा, टू ए, जहां पर माइनस होगा उसमें से ई वाला टू ए, और टू ए मतलब अठारह में से पांच को हम लोग घटा देंगे तो क्या बन जाएगा तेरह। इसका मतलब ए का मान आ जाएगा सिक्स पॉइंट फाइव। उसके बाद अब आ जाइए, ए हो गया, सी हो गया, तो ये बन जाएगा टू बी। टू बी जहां माइनस हो वो बनेगा माइनस, यानी कि दो बार बी होगा, यानी कि नौ में से अठारह में से नौ घटेगा तो क्या बन जाएगा हम लोगों के पास नाइन बनेगा, यानी कि बी का मान आ जाएगा फोर पॉइंट फाइव। अब हमसे जो पूछ रहा है उसका हम जवाब देने के लिए बिल्कुल रेडी हैं। तो देखिए ए माइनस क्या लिखा है, बी अनुपात सी है, सी माइनस बी अनुपात सी माइनस ए हो जाएगा। अब मान को रखिए, ए माइनस ए का मान कितना है सिक्स पॉइंट फाइव, माइनस करेंगे कितना, बी का मान कितना है फोर पॉइंट फाइव, फिर अनुपात करेंगे, सी का मान कितना है seven, B B B B का मान कितना है फोर पॉइंट फाइव, उसके बाद सी का मान कितना है सेवन, उसके बाद में ए का मान कितना है, ए का मान है माइनस कर देंगे सिक्स पॉइंट फाइव। अब इसको घटाइए, घटाएंगे तो यहां हमको दो प्राप्त होगा। यहां कितना का अंतर है दोनों में, ढाई का अंतर है तो ढाई लिख देंगे यहां पर, और यहां कितना का अंतर है जीरो पॉइंट फाइव का अंतर है। अब एक चीज ध्यान से देखिएगा, जीरो पॉइंट फाइव का यह पांच गुना है और यह चार गुना है, यानी कि यह हो जाएगा चार अनुपात पांच अनुपात एक। जिस ऑप्शन में दिया गया है वही हमारा आंसर हो जाएगा। यह फास्ट कैलकुलेशन है, अर्थात ऑप्शन नंबर बी हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 69। क्वेश्चन नंबर 69 में कहता है एक खुदरा विक्रेता लागत मूल्य पर 12% का छूट देने पर 18% लाभ प्राप्त करता है। यदि सॉरी यह लागत मूल्य 16,500 रुपया हो तो विक्रय मूल्य क्या है? बहुत आसान क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा। 16,500 रुपया पर छूट कितना देता है? 12%, तो बचा कितना? 88%। अट्ठासी बटा सौ हो जाएगा। बारह अठारह प्रतिशत का लाभ होता है, इसका मतलब हो जाएगा एक सौ अठारह बटा कितना हो जाएगा? 100 हो जाएगा। उसके बाद अब इसका कैलकुलेशन कर दीजिए, बिक्री बराबर बिक्री हो गया, कैंसिल हो जाएगा। उसके बाद यहां से अब हम लोग कितना काट दें, ग्यारह, ग्यारह से कटेगा तो 22 और यहां से हो जाएगा 4। अगर इसमें से हम लोग 4 से इसको काटते हैं तो यह बनेगा 25 और 4 से इसको काटेंगे तो यह बनेगा 22। उसके बाद यह तो 25 से कटेगा नहीं, 5 से कटेगा, तो 5 से कटेगा तो यहां पर भी 5 हो जाएगा, पचा पच्चीस। उसके बाद यह हो जाएगा हम लोगों के पास पांच तिया पंद्रह और पांच तिया पंद्रह, यानी कि इसको क्या करेंगे, देखिए कितना आसान बनाएंगे। अब इसको, इसको क्या करेंगे कि इस, इसमें से 2 इसको देंगे तो क्या बन जाएगा यह 236 और गुना हो जाएगा, और यहां भी 11 छुपा हुआ है नहीं, इसका मतलब 11 इससे 3 से 3 और 6 चार आता हमको एक बार में मल्टीप्लाई करा देने के लिए। ध्यान से देखिएगा, 6 से इसको डायरेक्ट मल्टीप्लाई कीजिए तो कितना हो जाएगा, आठ छक अड़तालीस का आठ हो जाएगा, तो हासिल हम लोग के पास 4 हो जाएगा। 6 और 4 हासिल जो आया है 10 का 0 हो जाएगा, तो हासिल हम लोगों के पास कितना हो जाएगा, 1 हो जाएगा। 6 और 1 कितना हो गया, 7 हो गया। उसके बाद 11 और फिर बन रहा है 11 और बट्टा हो जाएगा 5, ऐसा रूप ले रहा है। पहले 11 से गुना करेंगे इसको तो 8 का 8 हो जाएगा, फिर यह दोनों जुटेगा तो 8 हो जाएगा, फिर यह दोनों जुटेगा तो कितना हो जाएगा, 7 हो जाएगा। पहले यह इसको हमने रख दिया, फिर क्या जोड़ना है, आगे 2 जोड़ना है, तो आगे 7 ना होगा, 7 होगा, और फिर आगे बढ़ेंगे तो हमको क्या मिलेगा, 7 हो जाएगा। फिर इसका मल्टीप्लाई हमको 11 से करना है और फिर 5 से भाग देना है। क्या हो जाएगा, 8 का 8 हो जाएगा, 8 और 7 कितना हो जाएगा, ये दोनों ना जुटना है, सॉरी गलती हो गया है। 11 से जब इसका हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे तो 8 का 8 होगा पहले, तो फिर अब यहां से दोनों अंक जोड़ेंगे, 2 जोड़ेंगे तो 8 होगा, फिर यहां से 2 अंक जोड़ेंगे तो हमको 7 मिलेगा और आगे बढ़ेंगे तो फिर 7 होगा, सॉरी वहां गलत हो गया था। अब फिर यहां से गुणा कर देंगे 11 से और भाग देंगे 5 से, तो यह कितना हो जाएगा, आठ का आठ हो जाएगा, आठ दूना सोलह का छह हो जाएगा, तो हासिल एक हो जाएगा। आठ और सात पंद्रह, पंद्रह एक सोलह का छह हो जाएगा, उसके बाद चौदह एक पंद्रह का पाँच हो जाएगा, उसके बाद क्या बचता है, सात और एक आठ हो जाएगा। उसके बाद भाग देना है पांच से, तो क्या करेंगे, ऊपर भी दो से गुना, नीचा भी दो से गुना और एक अंक के बाद दशमलव देंगे। आठ दूना सोलह का छह तो हासिल एक हो जाएगा, छह दूना बारह और एक तेरह हो जाएगा, उसके बाद छह दूना बारह और एक फिर से तेरह हो जाएगा, उसके बाद क्या हो जाएगा, पाँच दूना दस और एक ग्यारह हो जाएगा, उसके बाद कितना हो जाएगा, आठ दूना सोलह और एक कितना हो जाएगा, सत्रह हो जाएगा। अर्थात दशमलव दे देंगे यहां पर, अर्थात जिस ऑप्शन में सत्रह हजार एक सौ तैंतीस दशमलव छह रुपया दिया गया है वही हमारा आंसर हो जाएगा, अर्थात ऑप्शन नंबर बी हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं, question number seventy. Question number seventy में कहता है कि एक व्यापारी छह सौ रुपये में दो वस्तुएं ए और बी खरीदता है। वह ए को बीस प्रतिशत लाभ पर और बी को दस प्रतिशत की हानि पर बेचता है। यदि इस पूरे लेन देन में उसे आठ प्रतिशत का लाभ अर्जित होता है तो वस्तु ए का क्रय मूल्य रुपये में कितना होगा। ध्यान से देखिएगा क्वेश्चन को, ए बी हो गया तो मान लिए कि एक ए हमको ज्ञात करना है तो इसी को एक्स मान लेते हैं और यह हो जाएगा 600 माइनस एक्स हो जाएगा। ए पर इसको कितना का लाभ होता है, बीस प्रतिशत का लाभ होता है, तो हो जाएगा 120 और बट्टा हो जाएगा हम लोग का 100, प्लस कर देंगे। इसमें क्या हुआ है, दस प्रतिशत का हानि हुआ है, तो क्या हो जाएगा, नब्बे बट्टा हो जाएगा 100 इक्वल टू 600 गुना या टोटल पर आठ प्रतिशत का उसको लाभ अर्जित हुआ है, एक सौ आठ बट्टा हो जाएगा सौ। अब ध्यान से देखिएगा, डबल जीरो से डबल जीरो कैंसिल हो जाएगा, यहां पर एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हो जाएगा, उसके बाद यहां पर एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हो जाएगा। देखिए जब यहां पर भी बट्टा में दस है, यहां पर भी दस है, जब इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो यह क्या बन जाएगा, नाइन एक्स और यहां है ट्वेल्व एक्स, यानी हमारे पास रिजल्ट जो बचेगा थ्री एक्स और बट्टा में दस। उसके बाद जैसे ही नौ बटा दस से इसके साथ गुना करेंगे हम लोग तो एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हो जाएगा, यानी बच जाएगा साठ गुना नाइन। तो भेजेंगे इस साइड, छह गुना एक सौ आठ माइनस हो जाएगा साठ गुना नाइन, ऐसा बनेगा। अर्थात हमारे पास हो जाएगा थ्री एक्स बटा दस, इसमें से दोनों में से छह कॉमन लेंगे तो बच जाएगा हमारे पास कितना, एक सौ आठ। अब ध्यान से देखिएगा, एक ही बार में इसका कैलकुलेशन हम लोग कर देंगे। और एक सौ आठ और यहाँ दस बना हुआ है तो नब्बे घटेगा तो कितना हो जाएगा अट्ठारह। कर दीजिए इसका कैलकुलेशन, यहां से ये किसी एक को काट दीजिए, कितना बार में कट जाएगा, छत्तीस का अट्ठारह, यानी एक्स बराबर क्या हो जाएगा छत्तीस और ये जाके गुना हो जाएगा यानी तीन सौ साठ, यानी कि वस्तु ए का क्रय मूल्य बराबर तीन सौ साठ रुपया जिस ऑप्शन में दिया हुआ है वही हमारा आंसर हो जाएगा, अर्थात ऑप्शन नंबर बी हमारा आंसर हो जाएगा।
चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं, question number 71। Question number 71 कहता है यदि P Q से 40% कम है तो Q P से कितना प्रतिशत अधिक है। पहले ध्यान से देखिएगा, पहले लिख देंगे P, उसके बाद लिखेंगे Q। P Q से यानी यह 100% है तो यह 60% है, इसका मतलब हुआ यह 3 है तो यह 5 है। अब देखिए Q P से इसके तुलना में यह कितना अधिक है, 2 अधिक है। किससे तुलना करेंगे, 3 से करेंगे, गुना क्या कर देंगे, 100% कर देंगे। इसका मतलब दो सौ बट्टा तीन प्रतिशत, जिसका अर्थ होता है और छह तिरका अठारह, छह तिरका अठारह दशमलव छह छह प्रतिशत, यानी जिस ऑप्शन में छियासठ दशमलव छह छह प्रतिशत दिया गया है वही हमारा आंसर हो जाएगा, अर्थात ऑप्शन नंबर बी हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं, question number 72। Question number 72 में कहता है अनिल, दीपक तथा दिनेश मिलकर एक कार्य को 35 दिन में पूरा कर सकते हैं। अनिल तथा दिनेश मिलकर समान कार्य को 60 दिन में पूरा कर सकते हैं। दीपक अकेला समान कार्य को कितने दिनों में पूरा कर सकता है? बहुत आसान क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा। अनिल, दीपक और फिर से दिनेश एक साथ लिख देते हैं। कितने दिनों में कर सकता है? 35 दिनों में कर सकता है। ऊपर हमेशा टाइम, नीचे एफिशिएंसी को हम लोग लिखेंगे। उसके बाद क्या बोला है, ए और डी, ए और यानी कि अनिल और दिनेश मिलकर काम को कितने दिनों में करता है, 60 दिनों में करता है। तो पूछ रहा है कि दीपक कितने दिनों में करेगा। ध्यान से देखिएगा कितना हो जाएगा, यहां हो जाएगा बारह पच्चीस साठ और सात पच्चीस पैंतीस। तो देखिएगा इसमें से ए डी डी में से ए डी का मान घटाएंगे यानी इफिशियंसी घटाएंगे तो क्या हो जाएगा, हम लोगों के पास 5 प्राप्त हो जाएगा। अब हो गया कि 5 में हम कितना से गुना कर दें कि इन दोनों के गुणनफल के बराबर मान हमको प्राप्त हो जाए, 60 गुना 7 बन जाए। इससे कटेगा कितना बार में, 12 बार में कटेगा। वाई का मान कितना जाएगा, बारह सत्ते चौरासी, अर्थात चौरासी दिन में दीपक अकेला काम को कर देगा। कितने दिनों में, 84 दिनों में। जिस ऑप्शन में 84 दिन दिया गया है वही हमारा आंसर हो जाएगा, अर्थात ऑप्शन नंबर बी हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं, question number 73। Question number 73 फिर से सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन है, ध्यान से देखिए कैसे सोल्व करेंगे। पांच दूना दस और एक कितना जाएगा ग्यारह, ग्यारह बटा दो लिख देंगे, यहां पर कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। उसके बाद में इसकी क्रिया करेंगे, जब हम इसमें भाग देंगे तो इसका मान हमको प्राप्त होगा 2। अब जब इसमें से 2 माइनस में घटेगा तो यहां पर हमारे सामने बन जाएगा 4, यानी कि देखिएगा यह क्या बन जाएगा, अब चार चौका कितना हो जाएगा, चार तिया बारह, बारह एक कितना हो जाएगा तेरह, तेरह बट्टा चार और प्लस में हो जाएगा 4। इसका मतलब हो गया कि ये ग्यारह बट्टा दो माइनस चार चौका सोलह और इसके साथ आ जाएगा कितना हो जाएगा, यानी कि उनतीस, ठीक है, उनतीस बट्टा में हो जाएगा चार। अब इसका क्या हो जाएगा, इसका दुगुना है, यह बढ़ जाएगा, यानी कि ग्यारह दूना बाईस हो जाएगा। बाईस माइनस कितना हो जाएगा, उनतीस बट्टा हो जाएगा चार। इसका मतलब हो जाएगा माइनस सात बट्टा में हो जाएगा चार, अर्थात जिस ऑप्शन में सात बट्टा चार दिया गया है वही हमारा आंसर हो जाएगा, अर्थात ऑप्शन नंबर बी हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं, question number 74। Question number 74 में कहता है कि दो वस्तुओं का मूल्य क्रमशः तीन अनुपात दो के अनुपात में है। पहली वस्तु का मूल्य 40% से बढ़ाया जाता है तथा दूसरी वस्तु का मूल्य एक्स प्रतिशत से घटाया जाता है। यदि दोनों वस्तुओं के मूल्य का नया अनुपात क्रमशः सात अनुपात तीन है तो x का मान क्या है। बहुत आसान है, ध्यान से देखिएगा। मान लिए पहला और दूसरा, पहला का मान कितना है तीन है और दूसरा का, ताकि हमको दिख पाए, तीन अनुपात दो में है। तो पहला में बोला जा रहा है कि इसको कितना अनुपात से बढ़ाया जाता है, चालीस परसेंट। इसका मतलब हो जाएगा एक सौ चालीस बट्टा हो जाएगा सौ और बट्टा दो गुना सौ माइनस एक्स और बट्टा कितना हो जाएगा हंड्रेड इक्वल टू कितना होना चाहिए, सात बट्टा तीन होना चाहिए। बस हो गया कैलकुलेशन। इससे यह कैंसिल हो जाएगा, उसके बाद में आ, इससे यह कैंसिल हो जाएगा, देखिएगा सात दूना बीस से कटेगा, उसके बाद में इससे यह कट जाएगा तो यहां क्या हो जाएगा, यह कैंसिल होकर दस बन जाएगा। उसके बाद अब क्या बचा हम लोगों के पास, तीस तीस तिया नब्बे, देखिए यहां पर दस सॉरी सौ माइनस एक्स बराबर कितना नब्बे, तो एक्स का मान कितना आ गया, देखिएगा ये जाएगा इधर और ये जाएगा इधर, घट जाएगा तो दस प्रतिशत, अर्थात एक्स का जो मान होगा वह दस प्रतिशत होगा, अर्थात ऑप्शन नंबर डी हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं, question number 75। Question number 75 में कहता है कि अध्यापक के वजन को शामिल करने पर 22 छात्रों के एक समूह का औसत वजन एक किलोग्राम से बढ़ जाता है। यदि 22 छात्रों के समूह का आरंभिक औसत वजन 31 किलोग्राम था तो अध्यापक का वजन क्या है। बहुत आसान क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा। तो पहले से 22 छात्र हैं, 22 छात्रों का औसत वजन पहले कितना था, 31 था, तो मान लीजिए टीचर शामिल हुए तो यह वाई के जी के होंगे, इक्वल टू, अब ध्यान दीजिएगा 22 के 22 ही छात्र थे लेकिन औसत में कितना का वृद्धि हो गया, एक का वृद्धि हो गया। अब ध्यान से देखिएगा, बहुत आसान क्वेश्चन है। अब इसमें हम लोग करेंगे क्या, इसको भेज देंगे इस साइड, तो y का मान y रह जाएगा, उसके बाद यह इसमें मल्टीप्लाई होगा और यह इसमें मल्टीप्लाई होगा, तो क्या हो जाएगा हम लोग के पास, सॉरी 22 नहीं, अब तो बढ़ गया ना एक, 23 ना होगा यहाँ पर, सॉरी सॉरी यहाँ 23 लोग हो जाएंगे। अब अब इसको भेजेंगे इस साइड तो हो जाएगा हम लोग के पास 23 गुना इकतीस, और यहां हो जाएगा हम लोग के पास कितना, प्लस तेईस गुना एक, और माइनस हो जाएगा कितना, बाईस गुना इकतीस हो जाएगा। अब ध्यान से देखिएगा, इसको 22 गुना एक बनाएंगे अगर तो यहां 31 बचेगा, यानी कि इसके साथ यह कैंसिल हो रहा है तो यहां पर बच रहा है 31, यानी कि y बराबर जोड़ दीजिए कितना हो जाएगा चौ चौवन, अर्थात जिस ऑप्शन में चौवन केजी दिया गया है अध्यापक का वजन, वही हमारा आंसर हो जाएगा, अर्थात ऑप्शन नंबर डी हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 76। क्वेश्चन नंबर 76 में कहता है कि एक थैले में एक रुपया, दो रुपया तथा पांच रुपये के मूल्य वर्ग के रूप में 420 रुपये हैं। एक रुपया, दो रुपया तथा पांच रुपये के सिक्कों की संख्या आठ, एक और पांच के अनुपातों में है। थैले में पांच रुपये के सिक्के कितने हैं? बहुत आसान क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा। यहां वर्ग से कोई हमारा ताल्लुकात नहीं है, वह शायद लगता है कि मिसप्रिंट है वहां पर। तो क्या हो जाएगा, एक रुपया, दो रुपया और पांच रुपया के सिक्के हैं। और ये सिक्के किस अनुपात में है, आठ अनुपात, एक अनुपात और पांच के अनुपात में। सब में अनुपातिक मान लगा दीजिए, कोई तो ऐसा मान होगा जो सब में से कैंसिल हो गया होगा। तो आप बताइए कि एक रुपया के आठ सिक्के हैं तो उसका मूल्य कितना बनेगा, आठ एक्स प्लस कितना हो जाएगा, दो एक्स प्लस कितना हो जाएगा, पच्चीस एक्स। अब धन बराबर धन या रुपया बराबर रुपया कर दीजिए, चार सौ बीस रुपया। यह क्या हो जाएगा, पैंतीस एक्स बराबर यह कितना बनेगा, बयालीस गुना, इसको दस हम लोग लिख सकते हैं। तो देखिए एक बार सात से कटेगा और एक, एक बार पांच से भी कट जाएगा, यानी कट जाएगा सात छक बयालीस और पांच दूना दस, अर्थात x का मान कितना आ गया, बारह। अब ध्यान से समझिएगा, पांच रुपये के सिक्कों की संख्या यानी कि फाइव एक्स बराबर व्हाट, तो क्या कर देंगे, पांच गुना बारह यानी कि साठ, अर्थात जिस ऑप्शन में साठ दिया गया है वही हमारा आंसर हो जाएगा, अर्थात ऑप्शन नंबर सी हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 77। क्वेश्चन नंबर 77 में कहता है कि मनीष ने 225 रुपये प्रति किताब की दर से किताबें खरीदी तथा एक सौ बासठ रुपया प्रति किताब की दर से उन्हें बेच दी, बेच दिया। सात किताबें बेचने पर हानि क्या होगी? इससे भी आसान क्वेश्चन हो सकता है, कुछ कुछ नहीं हो सकता है। हानि बराबर क्या हो जाएगा, हानि बराबर 225 माइनस एक सौ बासठ इक्वल टू क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, या बारह बनेगा तो क्या हो जाएगा, छह हो जाएगा। यानी एक बेचने पर 63 का हानि हो रहा है तो सात बेचने पर कितना हो जाएगा, इक्वल टू कर देंगे कितना से, कुल हानि लिख देते हैं यहां पर, कुल हानि इक्वल टू कितना हो जाएगा, सेवन इंटू सिक्सटी थ्री, यानी कि सात तिर का इक्कीस का एक हो जाएगा और बयालीस और दो कितना हो जाएगा, चौवालीस, यानी कि चार सौ इकतालीस रुपया जिस ऑप्शन में दिया गया है वही हमारा आंसर हो जाएगा, अर्थात ऑप्शन नंबर ए हमारा आंसर हो जाएगा।
चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 78। क्वेश्चन नंबर 78 में कहता है कि एक राशि साधारण ब्याज पर पांच वर्षों में दस हजार छह सौ पचास रुपया तथा छह वर्षों में ग्यारह हजार छिहत्तर रुपया हो जाती है, राशि क्या है? बहुत आसान क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा। सिक्स ईयर में यह कितना हो जाता है? ग्यारह हजार छिहत्तर रुपया हो जाता है। तो फाइव ईयर में कितना हो जाता है? दस हजार, दस हजार छह सौ पचास रुपया हो जाता है। तो एक साल का ब्याज कितना हो जाता है वन ईयर का? ध्यान से देखिएगा, घटाइए, छह में से जीरो जाएगा तो छह हो जाएगा, यहां कितना हो जाएगा? दो हो जाएगा। उसके बाद यह बन गया कितना? दस, दस में से छह जाएगा तो हो जाएगा चार, यहां बन गया हम लोग का कितना, यानी कि खत्म हो गया। एक साल का कितना हो जाएगा ब्याज? चार सौ। एक बार फिर से हम लोग घटा लेते हैं इसको, देखते हैं कितना हो जाएगा। यह हो जाएगा छह, यह बन गया हमारा कितना? दो, ठीक है, इसमें से एक हासिल लेंगे तो यह बन गया जीरो, बिल्कुल सही है। अब ध्यान से देखिएगा, पांच साल का ब्याज हम लोग ज्ञात कर लेंगे तो फाइव ईयर का ब्याज कितना हो जाएगा? चार दो छह गुना फाइव कर देंगे, यानी कितना हो जाएगा? छह पच्चीस तीस के जीरो, दस और तीन कितना हो जाएगा? तेरह, और बीस और एक कितना हो जाएगा? इक्कीस। अब क्या करेंगे, किसी एक में से घटा लीजिए, इसी में से घटा लेंगे, यानी कि वो जो है ना यह मिश्रधन है और यह ब्याज आ गया, तो क्या करेंगे, मूलधन बराबर मिश्रधन में से घटा देंगे। तो दस हजार छह सौ पचास माइनस दो हजार एक सौ तीस रुपया घटा दीजिए, जीरो का तो जीरो हो जाएगा, उसके बाद यह यहाँ पर दो हो जाएगा, उसके बाद यहाँ पर फाइव हो जाएगा, और दस में से दो घटाएगा, घटेगा तो क्या हो जाएगा हम लोग के पास आठ हो जाएगा, यानी कि आठ हजार पांच सौ बीस रुपया जिस ऑप्शन में दिया गया है वही हमारा आंसर हो जाएगा, अर्थात ऑप्शन नंबर डी हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं, question number seventy nine. Question number seventy nine में कहता है कि ए अकेला एक कार्य को छह दिन में पूरा कर सकता है तथा बी अकेला समान कार्य को आठ दिन में पूरा कर सकता है। ए तथा बी दोनों मिलकर समान कार्य को कितने दिन में पूरा कर सकते हैं? बहुत आसान क्वेश्चन है, जितना सोचा नहीं जा सकता है। ऊपर हमेशा टाइम, नीचे एफिशिएंसी को लिखेंगे। ए छह दिनों में पूरा कर सकता है और बी कितने आठ दिनों में पूरा कर सकता है। और आगे पूछा गया कि ए और बी दोनों मिलकर, पहले इसकी एफिशिएंसी ज्ञात करेंगे, यहां पर फोर हो जाएगा, यहां पर थ्री हो जाएगा, दोनों को जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा सात हो जाएगा। सात में हम कितना से गुना कर दें कि इन दोनों के गुणनफल के बराबर हमको मान प्राप्त हो जाए, यानी कि चौबीस हो जाए। तो y बराबर क्या हो जाएगा, चौबीस बट्टा सात हो जाएगा, चौबीस बट्टा सात दिन, यानी जिस ऑप्शन में चौबीस बट्टा सात दिन दिया गया है वही हमारा आंसर हो जाएगा, अर्थात ऑप्शन नंबर डी हमारा आंसर हो जाएगा।
चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 80। क्वेश्चन नंबर 80 में कहता है कि राजेश 25 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से अपने दफ्तर जाता है तथा 20 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से घर वापस आता है। यदि वह कुल 9 घंटा लेता है तो उसके दफ्तर तथा घर के मध्य दूरी क्या है। बहुत आसान क्वेश्चन है। मान लीजिए कि उसके घर और दफ्तर के बीच की दूरी एक्स किलोमीटर है, तो इसको जाने में उसको 25 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से कितना समय लगा, और उसके बाद में फिर उसी दूरी को तय करने में 20 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से कितना समय लगा, और इन दोनों का योग जो है 9 घंटा है। समय इक्वल टू हमने समय कर दिया, भेजिए इसको इसके साथ और इसको इसके साथ। यदि आप इसका एलसीएम लीजिएगा तो 100 आएगा, तो लिख देते हैं आप, लीजिए 100 हो जाएगा, कितना बार में कटेगा 4, यानी कि यह बनेगा फोर एक्स, यह बनेगा फाइव एक्स। और ध्यान से देखिएगा 5 और फोर एक साथ जुटेगा, इससे कैंसिल होगा, यानी कि एक्स बराबर कितना आ जाएगा 100 किलोमीटर। अर्थात जिस ऑप्शन में 100 किलोमीटर दिया गया है वही उस हमारा आंसर हो जाएगा, अर्थात ऑप्शन नंबर सी हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 81। क्वेश्चन नंबर 81 में कहता है कि एक वस्तु को 15% की छूट देने के पश्चात 4777 रुपया में बेचा गया है, वस्तु का अंकित मूल्य क्या है। बहुत आसान क्वेश्चन है। 15% का हमने छूट दिया तो बचा कितना 85%, यानी इसका मान दिया हुआ है 4777 रुपया। यानी हमसे पूछ रहा है कि 100% बराबर व्हाट, यानी कि यह जो है वह हमारा एसपी हो गया, यानी सेलिंग प्राइस हो गया, और यह जो हमारा होगा मार्क, मार्क्ड प्राइस होगा, यानी कि 4777 बटा कितना हो जाएगा 85 और गुना कितना हो जाएगा 100। कर दीजिए इसका कैलकुलेशन, तो सत्रह पच्चे कितना हो जाएगा सत्रह पच्चे पचासी और यह हो जाएगा, अ, बीस पच्चे सौ। अब देखिए यहां पर काटे हैं सत्रह एकम सत्रह, सॉरी सत्रह एकम बोल रहे हैं, सत्रह दूना सत्रह दूना चौंतीस, तो बचा कितना तेरह, तो एक सौ सैंतीस, यानी सत्रह अट्ठे कितना हो जाएगा एक सौ छत्तीस, तो बचा सत्रह, सत्रह एकम सत्रह, यानी हमारा फाइनल रिजल्ट आया दो आठ एक गुना कितना जाएगा बीस, यानी कि जीरो का जीरो, दो का दो, आठ नौ सोलह का छः, चार और एक पाँच, यानी कि जिसका इसका अंकित मूल्य कितना है पांच हजार छह सौ बीस रुपया। जिस ऑप्शन में दिया गया है वही हमारा आंसर हो जाएगा, अर्थात ऑप्शन नंबर सी हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 82। क्वेश्चन नंबर 82 में कहता है कि यदि सोनू 20 मीटर प्रति सेकंड की गति से एक कार चला रहा है तो सोनू 936 किलोमीटर की दूरी को कितने समय में तय करेगा। बहुत आसान है, हम लोग जानते हैं कि 300 कितना है, सॉरी 936 दूरी बराबर चाल, चाल और देखिए मीटर प्रति सेकंड में है तो इसको क्या करेंगे किलोमीटर प्रति घंटा में बदलने के लिए अठारह बटा पांच से गुना कर देंगे और गुना टाइम हो जाएगा। ध्यान से देखिएगा होता क्या है, कि मीटर प्रति सेकेंड में है ना कोई मान, तो इसको यदि आप अठारह बटा पांच से गुना कर दीजिएगा तो जिसका मान जो होगा वह किलोमीटर प्रति घंटा में आ जाएगा। यदि चाल किलोमीटर प्रति घंटा में तो इसको पांच बटा अठारह से अगर आप गुना कर दीजिएगा तो यह मीटर प्रति सेकेंड में बदल जाएगा। आखिर ऐसे ही क्यों होता है, फिर हम कभी किसी क्लास में बता देंगे कि आखिर ऐसे ही क्यों होता है, जरूर बताएंगे आपको, लेकिन आज यहां से बढ़ने दीजिए आगे। तो देखिए इसे कटेगा तो क्या हो जाएगा हम लोगों के पास, चार हो जाएगा, चार हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए ध्यान से, नाइन से काटेंगे तो यहां पर टू बनेगा और नाइन से देखिए नौ एकम नौ, जीरो और नौ चौका छत्तीस हो जाएगा। उसके बाद में इसको ध्यान से देखिएगा, आठ से ये कट जाएगा। आइए देखते हैं, आठ एकम आठ बना कितना, चौबीस, हाँ ठीक है, आठ तीन का चौबीस, यानी टाइम हमारा कितना लगेगा, तेरह आवर्स, तेरह घंटे। जिस ऑप्शन में दिया गया है वही हमारा आंसर हो जाएगा, अर्थात ऑप्शन नंबर ए हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 83। क्वेश्चन नंबर 83 में कहता है कि एक राशि चक्रवृद्धि ब्याज पर तीन वर्षों में स्वयं का पांच गुना हो जाती है, ब्याज का संयोजन वार्षिक किया गया है, कितने वर्षों में राशि स्वयं का 125 गुना हो जाएगी। ध्यान से देखिएगा क्वेश्चन को, मान लीजिए कि P है ना, तो इसको 5P बनने में तीन वर्षों का समय लगता है, तो फिर इसका पांच गुना होने में यानी कि 25P बनने में इसको फिर थ्री वर्ष का समय लगेगा, और फिर इसका पांच गुना होने में इसको 125p होने में फिर से थ्री वर्ष लगेगा, यानी नाइन वर्ष हमारा आंसर हो जाएगा। दूसरा भी एक टेक्निक है, अगर आपको ये बातें नहीं समझ में आती है तो ध्यान से देखिएगा, यानी कि एक से पांच पी होने में यानी कि तीन वर्ष में यह पांच गुना हो जाता है, तो 125 गुना हमसे पूछा गया है, यानी कि इसका मतलब कितना हुआ, ध्यान से देखिएगा, पांच का पावर तीन, तो होता क्या है, इसकी यहां पर जो पावर है ना, इससे यहां पर के वर्ष में गुना कर देते हैं ना, तो हमारा वर्ष निकल जाता है, यानी क्या हो जाता है, नाइन वर्ष हमारा आंसर हो जाएगा। लेकिन यह मेथड जो बता रहे हैं यह साफ साफ आपके सामने झलकता है, अर्थात ऑप्शन नंबर सी हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 84। क्वेश्चन नंबर 84 में कहता है कि दो का दो का पावर तीन गुना तीन का पावर पांच तथा तीन का पावर तीन गुना पांच का पावर दो का महत्तम समापवर्तक क्या है। बहुत आसान क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा, इसमें तो बहुत आसानी से यह क्वेश्चन देखकर आपसे बन जाएगा। उसके बाद क्या दिया हुआ है, पांच का पावर दो बराबर, इसका क्या निकालना हम लोगों को, एच सी एफ निकालना है। यानी कि अब ध्यान दीजिएगा, जब भी पावर में होता है तो इसमें होता क्या है कि वह अधिकतम घात जो सभी में मौजूद हो एच सी एफ कहलाता है। यानी कौन इसमें मौजूद है दोनों में, तो बेस में तीन, और उसका भी वह न्यूनतम घात, न्यूनतम घात तीन का तीन, और इन दोनों में न्यूनतम घात कितना है, तो तीन का पावर भी तीन है, अर्थात इसका एच सी एफ हो जाएगा तीन का पावर तीन, अर्थात ऑप्शन नंबर ए हमारा आंसर हो जाएगा।
चलिए हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 85। क्वेश्चन नंबर 85 जो हमारा लास्ट प्रश्न होगा इस प्रैक्टिस सेट का, कहता है कि एक कमरे की लंबाई, चौड़ाई तथा ऊंचाई 21 मीटर, 12 मीटर तथा 16 मीटर है। उस कमरे में रखी जाने वाली सबसे बड़ी छड़ की लंबाई क्या होगी? इसका मतलब यह क्वेश्चन पूछ रहा है कि घनाभ का विकर्ण क्या होगा। तो घनाभ का विकर्ण बराबर क्या होता है? यह होता है root under L square plus B square plus H square. इसका मतलब होता है कि लंबाई का स्क्वायर, चौड़ाई का स्क्वायर और ऊंचाई का स्क्वायर। तो कर दीजिए इसका स्क्वायर, 21 का स्क्वायर प्लस कितना हो जाएगा, बारह का स्क्वायर प्लस सोलह का स्क्वायर हो जाएगा। इसका मतलब हो जाएगा कितना, चार सौ इकतालीस प्लस एक सौ चौवालीस प्लस दो सौ छप्पन। अब ध्यान से देखिएगा, जोड़िए इसको, तीन सौ, एक सौ, चार सौ, चार सौ, आठ सौ इकतालीस और आठ सौ इकतालीस का वर्गमूल कितना होता है, उनतीस होता है, और उनतीस मीटर हो जाएगा उस कमरे में रखी जाने वाली सबसे बड़ी छड़ की लंबाई, अर्थात ऑप्शन नंबर डी हमारा आंसर हो जाएगा। सेशन कैसा लगा कमेंट के माध्यम से आप अपनी राय जरूर दीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक और बेहतर क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।